आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा आप कैसे अपने hard disk drive की partition को delete कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी c drive की जगह कम पड़ रही है तो ऐसे में आप अपने दूसरे जो hard disk की partition बनी हुई है उसको delete करके c drive में ऐड कर सकते हो और अपने स्पेस को बढ़ा सकते हो। अगर आपको hard disk की partition बनाना नहीं आता तो इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड और की थी, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाकर उसको देख सकते हो। तो चलिए और बात ना करके देखते हैं hard disk की partition को कैसे delete करके दूसरे ड्राइव के साथ ऐड कर सकते हैं, वो भी बिना किसी सॉफ्टवेयर के। hard disk की partition को अगर आपको delete करना है तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे कि आप जिस ड्राइव को delete करोगे और उसको दूसरी ड्राइव में ऐड करोगे तो उसका डाटा पहले आपको किसी और ड्राइव में किसी और partition में सेव करना होगा। इसलिए आप जिस ड्राइव को delete करना चाहते हो उसका डाटा पहले ही दूसरे ड्राइव में आप सेव कर लो। एक और बात, जिस partition को आप delete कर रहे हो उसको उसी ड्राइव के साथ ऐड कर सकते हो जिस ड्राइव से आपने उसको क्रिएट किया होगा। मान लीजिए आपने C से D को partition किया था तो आप D को फिर से C में ऐड कर सकते हो, C partition में आप उसको ऐड कर सकते हो, या D partition से E को partition किया था तो आप E को D से partition कर सकते हो, बाकी दूसरे ड्राइव के साथ नहीं जोड़ सकते। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ आप कैसे अपने hard disk की partition को delete करके किसी और ड्राइव में ऐड कर सकते हो। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राशिद हुसैन और आप देख रहे हो technology Rashid YouTube channel. चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर।
ओके, तो my computer को ओपन करेंगे। ओके, तो मेरे कंप्यूटर में है 3 partition. जो तीसरे नंबर की partition है ये 10 GB की है और इसको इसमें मेरा कोई काम है नहीं, तो इसको मुझे delete करना है और ये 10 GB जो है इसको मुझे ऐड करना है D में, क्योंकि C में मैं ऐड नहीं कर सकता क्योंकि मैंने ये 10 GB जो partition बनाई थी वो D से ही बनाई थी, तो मैं इसी में इसको ऐड कर सकता हूँ, इसको C में ऐड नहीं कर सकता। अगर C में से बनाई होती तो C में ऐड कर सकते थे। जिस ड्राइव में से आप इसको partition करोगे उसी में ही आप वापस उसको ऐड कर सकते हो, किसी दूसरे में ऐड नहीं कर सकते। तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, my computer में जाएंगे और मैनेज पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं स्टोरेज, तो यहाँ डिस्क मैनेजमेंट है, इस पर क्लिक करेंगे।
ओके, तो कुछ इस तरह से ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसको पहले हम डिलीट कर देते हैं। तो इसको डिलीट करने के लिए सिंपल राइट क्लिक करेंगे और डिलीट वॉल्यूम पर क्लिक कर देंगे। फिर से राइट क्लिक करके एंड deletepartition. मगर अभी ये कंप्लीट डिलीट हो ही नहीं है क्योंकि यहाँ पर अभी ये इसकी जो 10 GB है यहाँ पर ये ऐड नहीं हुई है। अब जैसे कि मैंने बताया था आपको कि मैं इसको सी में ऐड नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मैंने ये डी में से ही पार्टीशन ये क्रिएट किया था। तो जैसे आप देख सकते हैं राइट में क्लिक करूँगा यहाँ, तो यहाँ कोई extend volume का कोई ऑप्शन नहीं है। और जैसे ही डी पर क्लिक करूँगा तो यहाँ देख सकते हैं आप extend volume का ऑप्शन यहाँ आ गया। तो इसको क्लिक कर दूँगा और फिर next next and then finish. तो आप देख सकते हैं यहाँ डी में ये जो मेरा पहले जो स्पेस था तो ये डी में पूरा हो चुका है। ओके, तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ ये मेरा वो डिलीट हो भी गया है और जो मेरे 10 GB था वो डी पार्टीशन में ऐड हो चुका है।
तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस, ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में मालूम कर सकते हो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।